भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर पिछले दिनों पाकिस्तान में थे। वो sco summit में शामिल होने के लिए गए थे और वहाँ पे आपने उनका स्वैग भी खूब देखा होगा, काला चश्मा, रेड कारपेट और पूरी उनकी बातें। लेकिन विदेश मंत्री के साथ एक डेलीगेशन भी इस्लामाबाद तक गया था और उस डेलीगेशन में हमारे वरिष्ठ साथी आशीष कुमार सिंह भी मौजूद थे। वहाँ इनकी मुलाकात कुछ दिलचस्प लोगों से हुई है और उन दिलचस्प लोगों में सबसे बड़ा नाम पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री का भी है और उनकी बेटी का भी है, यानी कि Nawaz Sharif और मरियम शरीफ। उनसे इनकी मुलाकात करीब करीब एक घंटे तक की रही है। वहाँ पे Nawaz Sharif की क्या बातें हुई, उन्होंने भारत से रिश्तों को लेकर के क्या कहा, क्रिकेट को लेकर के क्या कहा, भारत के खान-पान को लेकर के क्या कहा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लेकर के क्या कहा, ये बहुत सारी बातें आशीष कुमार सिंह से Nawaz Sharif की तफसील से हुई हैं। तो हम भी आशीष कुमार सिंह के जरिए आप तक ये बात पहुंचाना चाहते हैं कि Nawaz Sharif प्रधानमंत्री मोदी को लेकर, भारत को लेकर और यहाँ के लोगों को लेकर क्या सोचते हैं। तो शुक्रिया आशीष जी वक्त देने के लिए। कैसी रही मुलाकात आपकी?
<laughs> मुलाकात तो बहुत ही अच्छी रही और प्लेजेंट सरप्राइज था, क्योंकि अविनाश जब हम वहाँ गए थे तो ये स्केड्यूल्ड नहीं था कि Nawaz Sharif साहब मुलाकात करेंगे, और वैसे भी sco summit थी, हमारा वीज़ा इस्लामाबाद का ही था और Nawaz Sharif साहब हमसे मिले लाहौर में, तो वो एक स्पेशल हम लोगों को परमिशन दी गई, एक्सेस दिया गया लाहौर एंटर करने का आखिरी दिन जब हम लोग लौट रहे थे। तो वाकई ये तो मतलब बहुत ही बड़ी बात है किसी भी डिप्लोमेटिक जर्नलिस्ट के लिए कि आपसे, और ख़ास करके अगर आप इंडिया के हैं या पाकिस्तान के हैं, और Nawaz Sharif साहब से मिलने का मौका मिले तो बहुत बहुत अच्छी इंटरेक्शन रही।
चूँकि रिश्ते बिगड़ने की बात होती है कि पाकिस्तान से हम लोगों के रिश्ते इस कदर ख़राब हो चुके हैं कि अब हम लोग बात भी नहीं करना चाहते, इसके बावजूद एस जयशंकर ने एक पहल की, sco summit में गए, इसको लेकर के पाकिस्तान से भी पॉजिटिव रिस्पॉन्स रहा और भारत से भी पॉजिटिव रिस्पॉन्स रहा। पूर्व प्रधानमंत्री होने के नाते और शहबाज शरीफ जो वर्तमान प्रधानमंत्री हैं उनके बड़े भाई होने के नाते Nawaz Sharif का रिस्पॉन्स आप लोगों को लेकर के कैसा रहा?
नहीं, बहुत अच्छा था। इनफैक्ट हम लोगों को लेकर के दिलचस्प बात बताता हूँ कि जब हमें से एक दोस्त ने उनसे सवाल पूछा कि Nawaz Sharif साहब आपने आपका और ख़ास करके जब आप गवर्नमेंट गवर्नेंस में आते हैं, शरीफ फैमिली से कोई भी वो रहे हो या आप शहबाज शरीफ, तो रिश्ते दोबारा से कभी कभी पटरी पे आ, आते हैं, हालात बेहतर होती है, तो क्या आप ब्रिज का काम कर सकते हैं? तो उन्होंने कहा यही कोशिश मैं कर रहा हूँ और there by मैं आप लोगों से इंटरेक्ट भी कर रहा हूँ। तो हम लोग को भी बहुत वार्मली मिले, पॉजिटिव उससे मिले। और आप डॉक्टर जयशंकर की बात कर रहे हैं तो उसमें भी एक बड़ी नोटवर्दी चीज़ है। देखिए, मेरे लिए डिप्लोमेसी में जेस्चर्स और शब्दों के इस्तेमाल के बड़े मायने हैं।
बिल्कुल।
तो पॉजिटिव आउटकम को तो आप इसी से असेस कर लीजिए कि डॉक्टर जयशंकर होस्ट नेशन के प्राइम मिनिस्टर से सिर्फ हाथ मिलाते हैं या वार्म हैंडशेक होता है या चेहरे पे दोनों के स्माइल होती है, सिर्फ इसी को हमने और आपने रीड नहीं किया। जाते वक्त उन्होंने क्या किया, जब वो वापस जा रहे थे उसके चंद मिनटों पहले उन्होंने बाकायदा ट्वीट करके टैग किया शहबाज शरीफ साहब को और उनके फॉरेन मिनिस्टर को और उनको धन्यवाद दिया। एक घंटे बाद उनके फॉरेन मिनिस्टर ने उसको कोट किया एक्स पर पोस्ट में और उल्टा ग्रेटफुलनेस जाहिर की डॉक्टर जयशंकर के लिए। तो ये this is not routine, this is beyond routine. ये कुछ ऐसा हुआ है जो अपने आप को इंडिकेट करता है कि चीज़ें अब पॉजिटिव डायरेक्शन में आगे बढ़ेंगी।
तो ये पॉजिटिव डायरेक्शन में चूंकि आपकी बातचीत जब एक पूर्व प्रधानमंत्री से होती है और पॉजिटिव चीज़ों की बात होती है तो उसमें बहुत सारी बातें हैं, क्योंकि हमारे भारत के और पाकिस्तान के रिश्ते इस कदर बिखरे हुए हैं कि हमारा व्यापार लगभग रुक सा गया है, वाया दुबई करना पड़ रहा है हमको। चैंपियंस ट्रॉफी की बार बार बात होती है कि भारत की टीम वहाँ पे नहीं जाएगी, वहाँ की टीम यहाँ पे नहीं आएगी। हम कहते हैं कि वहाँ खेलने नहीं जाएंगे, वो कहते हैं कि हम यहाँ खेलने नहीं आएंगे। इस Nawaz Sharif तो क्रिकेट प्रेमी भी हैं।
<laughs> क्रिकेट प्रेमी नहीं, मुझे तो जा करके पता चला कि उन्होंने बड़ी हाई स्केल पे क्रिकेट खेली हुई है, चैंपियंस ट्रॉफी खेली हुई है और रिप्रेजेंट किया हुआ है अपने देश को बहुत हाईएस्ट लेवल पे। इनफैक्ट वो बता रहे थे कि वो कैसे स्क्वायर कट और ड्राइव्स मारा करते थे और बाकायदा हैंड हैंड हाथ के जेस्चर वगैरह के साथ वो बता रहे थे।
चौहत्तर साल की उम्र में।
हाँ, और फिर वो ये कह रहे थे कि वो चाहते हैं, जब मैंने उनको पूछा कि आप चाहते हैं चैंपियंस ट्रॉफी में इंडिया टीम भेजे, तो उन्होंने बोला कि टीम्स नहीं भेज के चाहे इधर से चाहे उधर से फ़ायदा किसका होता है। फिर मैंने उनको दोबारा इंसिस्ट किया कि मैं फिर पूछ रहा हूँ कि आप चाहते हैं कि टीम भेजे इंडिया चैंपियंस ट्रॉफी के लिए, तो उन्होंने मेरी तरफ देखा और उन्होंने कहा कि आप मेरे दिल की बात बोल रहे हैं, और अगर पाकिस्तान की टीम, हमारी टीम अगर इंडिया जाती है किसी मल्टीलैटरल स्पोर्टिंग इवेंट में और फाइनल में पहुंचती है तो मैं ख़ुद आऊँगा मैच देखने के लिए। तो बड़ी पॉजिटिव बातें कर रहे थे। और एक बात और वो बार बार इंसिस्ट कर रहे थे अविनाश कि पास्ट को हमें पीछे छोड़ देना चाहिए। क्यों मैं आ रहा हूँ इस बात पर, क्योंकि आपने इस सवाल में शुरू में हवाला दिया कि कई ऐसे मुद्दे हैं जिसकी वजह से हमारे रिश्ते बहुत ख़राब हो गए।
हाँ, मतलब कारगिल का समय इन्हीं के समय का रहा है और इसके बाद भी हम रिश्ते इस कदर सुधार नहीं पाए। जैसे आए थे इमरान खान, लगा था कि बहुत अच्छे होंगे, इमरान खान ने बहुत तारीफ भी की थी, बाद में वो इस कदर भड़के कि बहुत सारे रिश्ते खराब हो गए। फिर आप ही लोगों के जरिए हमें पता चला कि Nawaz Sharif भी इन पे भड़क गए हुए हैं।
हाँ, मैंने वही मैं बताना चाह रहा था कि उन्होंने जब कहा कि पास्ट को हमें पीछे छोड़ देना चाहिए, तो उस दौरान उन्होंने अटल जी के दौरे को भी याद किया। उन्होंने कहा कि जब अटल जी आए थे, मैंने और उन्होंने मिल करके रिश्तों को पटरी पर लाने की कोशिश की थी, लेकिन क्या करूं, उसके बाद कुछ ना कुछ ऐसा होता गया कि सिचुएशन ख़राब होती गई। मैं हर बार कोशिश करता हूं कि रिश्ते सुधरें। जब उन्होंने कहा कि पास्ट को अब हमें पीछे छोड़ देना चाहिए, डॉक्टर जयशंकर की विजिट बड़ी वेलकमिंग थी और ये एक न्यू विंडो खोलती है, it's a new opportunity which should not be lost. तो उन्होंने कहा कि हमें फ्यूचर की तरफ ध्यान देना चाहिए, भविष्य की तरफ देखना चाहिए, पॉजिटिव स्टेप्स उठाना चाहिए। दो बार जब उन्होंने ये कहा कि I want to pick the threads from we had last left and past को हमें बरी कर देना चाहिए, दफन कर देना चाहिए, तो मेरे मन में ये सवाल आया। मैंने उनसे ये पूछा कि सर क्या इसका मतलब शरीफ साहब ये भी है कि जो एब्रोगेट किया 370 को कश्मीर से हटाया इंडिया ने, आप कह रहे हैं कि वो भी पास्ट हो गया है, क्योंकि वो इमरान खान की लाइन थी कि अब आपने ऐसा कदम उठा लिया कि अब तो आपसे बात ही नहीं हो सकती।
तो उन्होंने दो सेकंड का पॉज लिया और मुझसे इशारों में ऐसे कहा कि अब आप इन चीज़ों को फ़िलहाल छोड़ दीजिए, इस पर बात करने का अभी कोई अपॉर्चुनिटी नहीं है, जैसा मैं कह रहा हूँ अभी पॉजिटिव बातें करिए, आगे रिश्तों को बढ़ाना है। तो मैं उसको इंटरप्रेट ऐसे करता हूँ कि ठीक है, विद ड्यू रिस्पेक्ट उन्होंने कहा कि इस पर वो इस इस इशू को वो अभी टच ही नहीं करना चाहते हैं, but I would certainly like to read in between the lines as a journalist. और मुझे ऐसा लगता है कि एक बहुत बड़ा विंडो वो क्रिएट कर रहे हैं फिर से कि आर्टिकल 370 वाले इशू पे अभी बात ही मत करो, बात ही मत करो।
बात ही मत करो।
वो ठीक है, वो लीडरशिप में है, वो किस लेवल पे टेकअप करेंगे वो दूसरी बातें, लेकिन अविनाश ये इतना ज़रूर जाहिर करता है कि अब वो रोड़ा नहीं बनेगा, अब ये मसला बाधा नहीं बनेगा, and there are things in offer. मुझे लगता है आगे और कुछ चीज़ें होंगी। और Nawaz Sharif एडमिनिस्ट्रेशन ऑब्वियसली वो सुपर प्राइम मिनिस्टर हैं, शहबाज शरीफ तो बड़े भाई हैं,
हाँ, शहबाज शरीफ तो प्राइम मिनिस्टर हैं, कहने के लिए प्राइम मिनिस्टर है, चल तो Nawaz Sharif के जरिए ही रह रही है।
पैटर्न तो यही है। हाँ। तो जो लाइन इन्होंने तय कर दी है और जिस तरह का आउटकम हम लोगों ने देखा, जो बॉडी जेस्चर्स मैंने वहाँ देखी और जैसा मैंने आपको उस पोस्ट का हवाला दिया जो डॉक्टर जयशंकर ने किया, तो आप ये मान के चलें इतनी डिप्लोमेटिक समझ मुझको और आपको है कि आगे कुछ और पॉजिटिव स्टेप्स आने वाले दिनों में उठ सकते हैं।
लेकिन एक चीज़ मैं आपसे समझना चाहता हूँ, चूँकि आपने हमेशा इस मुद्दे को कवर किया है, वहाँ की जो पूरी सियासत है वो हमेशा पॉजिटिव जैसे ही होने की कोशिश करती है। वहाँ की जो सुरक्षा एजेंसियाँ हैं, जो आईएसआई है, जो आर्मी है, वही टांग खींच देती हैं। जैसा Nawaz Sharif ने जो जिक्र किया था कि अटल बिहारी वाजपेयी के ज़माने में हमने कोशिश की थी, सब कुछ सुधर रहा था, लेकिन सेना में परवेज मुशर्रफ थे, टांग तो उन्होंने ही खींची, बिगाड़ा तो उन्होंने ही। अब भी तो यही स्थितियां हैं। क्या Nawaz Sharif अब इतने मुतमईन हो गए हैं कि नहीं, सेना और आईएसआई का उतना दखल नहीं होगा और जो नेता हैं वो देश चला लेंगे?
देखिए, जब sco summit में इस बात, जब ये sco summit में हमने देखा कि बर्फ़ थोड़ी सी पिघलती हुई दिखी, एक टेबल पर बैठ करके जब फॉरेन मिनिस्टर उनके और हमारे खाना खा रहे थे, it was not a pull aside, कोई पुल असाइड मीटिंग हम ऐसा नहीं कहा गया है, ना ही उसको बायलैटरल स्ट्रक्चर डायलॉग वो थे, लेकिन एक टेबल पे जब बैठ करके खाना खा रहे थे तो उसको मुझे ऐसा लगता है कि इस तरह के इवेंट्स में अवॉइड भी किया जा सकता है। पहले से दोनों साइड्स एक दूसरे को समझा सकती हैं कि हम एक रूम में तो होंगे, लेकिन इस बात का ध्यान रखिएगा कि हमको अलग बैठना है। ये अपने आप में ये इंडिकेट करता है कि बात वहाँ तक चार कदम आगे तब बढ़ी है जब हो सकता है कि इंडिया के साथ रिलेशनशिप सुधारने की पहल की जाए और इंडिया के जो कंसर्न्स हैं उनको एड्रेस भी किया जाए। इसको लेकर के हो सकता है फ़िलहाल ये सभी एजेंसी सेम पेज पे हों। मैं इस पे कमेंट इसलिए नहीं कर सकता कि कितना लार्जर आपस में कंसेंसस है, क्योंकि I am not a Pakistani and I am नहीं नहीं कहने का मतलब I am not privy to all those things. ये कंसर्न जो आपका है वही हम सब का भी होता है कि जब भी कदम बढ़ाए जाते हैं कोई बड़ा हमला हो जाता है।
हाँ बिल्कुल,
लेकिन अभी जो कुछ हुआ है, सिर्फ कड़ियों को आप जोड़िए तो उससे देखने को ये मिलेगा कि ऐसा लगता है कि शायद आपसी कंसेंसस है कि इंडिया के साथ रिलेशनशिप सुधारा जाए। और क्या वजह है कि हमारा वीज़ा भी नहीं था, उसके बावजूद हमें स्पेशल भेजा तो नहीं गया, हमारी ही रिक्वेस्ट पे था, हम ही लोगों ने रिक्वेस्ट किया था, लेकिन हमें वो उसको एंटरटेन किया गया, हमें वो ऑडियंस दी गई।
आपको लाहौर भेजा गया। हाँ,
और उसके बाद जो एक घंटे Mariyam Nawaz शरीफ और Nawaz Sharif साहब ने हमसे बात की, उसमें एक एक चीज़ सिर्फ फोकस ही पॉजिटिव चीज़ों पे करना कम से कम एक रे ऑफ होप, एक विंडो बनाता है कि हो सकता है कि इस बार जो पाकिस्तान के डिफरेंट गवर्नमेंट हो, एस्टेब्लिशमेंट हो, चाहे एजेंसीज हो, वो सेम पेज पे हो सकती हैं। आगे क्या होगा, फिर से ऐसा कुछ डीरेलमेंट हो जाए, कहा नहीं जा सकता, बट दोनों ही साइड का फिर मैं इंसिस्ट करूंगा, उनकी बातें और वहाँ जा कर के डॉक्टर जयशंकर और फिर उनका जा वापस जाते वक्त वो पोस्ट करना एक्स वगैरह पे, ये इंडिकेट करता है कि शायद दोनों साइड्स में इस बार मीटिंग ऑफ माइंड्स है कि कुछ कोशिश तो की जाए।
और दोनों ही जगहों से, कि मतलब नेता के तौर पे भी, जो सियासतदान हैं उनके तौर पे भी, और जो सुरक्षा एजेंसियां हैं उनके तौर पे भी।
ऐसा ये वही मैं कहा कि ये थोड़ा प्रीएम्प्ट नहीं करना चाहूँगा, लेकिन ऐसा लगता तो है, लगता तो है जी।
हाँ, लग, लगता है, मतलब जो जो देखने पे से साफ साफ समझ में आता है। एक चीज़ और मैं आपसे समझना चाहता हूँ कि ये सारी बात तो सियासत की बात हो गई और Nawaz Sharif चाहते हैं कि भारत के साथ रिश्ते सुधरें, हम भी चाहते हैं कि रिश्ते सुधरें, कारोबारी मसले भी हैं, मिल
नहीं, उन्होंने उन्होंने ये बातें कही भी, सॉरी मैं आपको बीच में रोक रहा हूँ, उन्होंने कहा कि ट्रेड है, इन्वेस्टमेंट है, स्पोर्ट्स है, ये कुछ ऐसे कोर एरियाज़ हैं जिस पे हमको आगे बढ़ना चाहिए, इन पे इंडिया और पाकिस्तान आगे बढ़ सकता है। उन्होंने एक और बड़ी क्रूशियल बात बोली कि वक्त आ गया है जब दोनों दोनों साइडों को बैठ करके बात करना चाहिए। वाज एडवोकेटिंग टॉक्स, वो ये कह रहे थे कि मिलना चाहिए, बैठना चाहिए, दोनों पक्षों को अब दोबारा बायलैटरल टॉक्स शुरू करनी चाहिए।
तो इसका ज़रिया तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सीधे हो सकते हैं, उन्होंने तो इनवाइट भी किया है आने के लिए,
उन्होंने कहा कि मैं बड़े शौक से उनको इनवाइट करना चाहूँगा। उन्होंने एक बहुत सारी बातें कही। उन्होंने कहा कि प्राइम मिनिस्टर मोदी पर जो इमरान खान ने डेरोगेटरी रिमार्क्स किए थे वो कतई नहीं करने चाहिए थे, इस तरह के लफ्ज़ों का इस्तेमाल मैं होता कतई नहीं करता, इसकी वजह से अच्छे खासे संबंध पूरी तरह से तबाह और बर्बाद हो गए। फिर उन्होंने कहा कि प्राइम मिनिस्टर मोदी मुझे अच्छी तरह याद है कितने कितना बड़ा जेस्चर था, ये छोटे छोटे जेस्चर्स बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं कि उन्होंने मुझे ओथ में बुलाया और फिर वो अचानक लाहौर हो गए, सिर्फ मुझसे वो रायविंड में नहीं मिले, मेरी माँ से भी मिले। तो he was talking very positive और वो इंडिकेट कर रहे थे कि वो चाहते हैं, और उन्होंने कहा कि मैं चाहता हूँ कि मैं प्राइम मिनिस्टर मोदी को इन्वाइट करूँ और वो आए, और अगर पहले भी इस इस दफ़ा भी आते तो बड़ा अच्छा होता। फिर उन्होंने एक और इंपॉर्टेंट बात कही, उन्होंने कहा कि कोप 29 में अगर ये दोनों लीडर्स जाते हैं, शहबाज शरीफ और प्राइम मिनिस्टर मोदी, तो उन्होंने कहा कि दोनों को मिल करके आपस में बातचीत भी करनी चाहिए,
क्योंकि फाइनल डिसीजन तो इन्हीं दोनों लोगों को करना है।
अब ये तो करना ही है। और बड़ा अच्छा एक मैं छोटा सा आपको वो भी बता दूं कि दोनों ही मरियम और Nawaz Sharif दोनों ही इंडिया को लेकर के बड़े थोड़े नॉस्टैल्जिक भी दिखे।
मैं मैं यही पूछने वाला भी था आपसे कि Nawaz Sharif भी भारत आ चुके हैं, Mariyam Nawaz कहती हैं कि जब वो बहुत यूथ थी तब वो भारत आई थी, और जो हमारी साझी विरासत है, साझा खाना पीना है, उसको लेकर के भी उन दोनों की बड़ी दिलचस्पी रही है। Nawaz Sharif की भी दिलचस्पी रही है और Mariyam Nawaz की भी दिलचस्पी रही है। खाने पीने को लेकर के कुछ बातें हुई क्या, घूमने टहलने को लेकर के, भारत में जो इतना बड़ा विशाल कल्चर है, हमारा पुराना कल्चर है, उसको लेकर के, क्योंकि Nawaz Sharif नॉस्टैल्जिक तो रहे हैं यहाँ को लेकर के।
नहीं नहीं, बहुत बहुत सारी बातें हुई। In fact it's so happened कि जहाँ मैं बैठा था उस हॉल में मेरे ठीक बगल में एक छोटा सा टेबल था जिसमें बज़र और कितने वो पेन और ये रखी थी, वो बगल में मेरे मरियम बैठी हुई थी और जब वो उनके लोग आकर के हमें कुछ खाने पीने को सर्व कर रहे थे तो उन्होंने वो वहाँ पर एक बड़ी अच्छी चप्पल कबाब बनती है, वो जब आई मेरे पास उन्होंने कहा ये खाएं, मैंने कहा ये तो चप्पल कबाब है, बोली हाँ, मैंने कहा कि लेकिन आपके खाने और हमारे खाने के मसालों में मुझे थोड़ा सा फ़र्क दिखता है। Then she started discussing with me, she said आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, हालांकि मुझे स्पाइसी खाना पसंद है। उन्होंने कहा मुझे स्पाइसी खाना, मरियम ने कहा कि मुझे स्पाइसी खाना पसंद है, लेकिन आप ठीक कह रहे हैं हमारे मसाले थोड़े डिफरेंट है, थोड़ा सा उसमें टोन डाउन रहता है।
मरियम ने कि नवाज ने?
फिर बोल फिर वो एक वो आया आलू की टिक्की लेकर के। तो मैंने कहा कि नहीं, मेरा पेट भरा हुआ, मैं ज़्यादा खाना नहीं चाहता। Then she insisted कि नहीं, ये आलू की टिक्की आप खाएं क्योंकि मैंने आलू की टिक्की बनानी सीखी है यूट्यूब देख करके इंडिया की, और मैंने उसमें थोड़ा सा पाकिस्तानी फ्लेवर डाला है, खा के मुझे बताओ कैसा लग रहा है। तो फिर मैंने उनको खा के बताया, तो मैंने कहा कि इसमें तो बीच में चीज़ है और ये बड़ी क्रिस्पी है। तो उन्होंने बोला इसीलिए तो मैं चाह रही थी कि आप खाओ, कैसे हमने इसको अपना फ्लेवर दिया। फिर मैंने उनसे पूछा that means ये जो आप मुझे खिला रही हैं ये आपके सुपरविजन में या सीएम ऑफिस में बना? अच्छा, वो ये हमें मिले थे लाहौर में चीफ मिनिस्टर पंजाब यानी मरियम नवाज शरीफ के ऑफिस में। तो उन्होंने बोला कि नहीं, मैं घर पे भी खुद नहीं बनाती, वहाँ कुक हैं, कभी कभी बना लिया तो बना लिया, लेकिन हाँ मैंने इनको बताया है कि आलू की टिक्की कैसे बनानी है। Nawaz Sharif साहब जब इंट्रोडक्शन ले रहे थे तो वो चाह रहे थे सब लोग बताए कौन कहाँ का है। तो जब मैंने उनको मेंशन किया कि लखनऊ मेरा शहर है तो वो नॉस्टैल्जिक हो गए। फिर उन्होंने कहा कि आशीष, मेरी वाइफ जो है उनका पीएचडी रिसर्च लखनऊ का था, तो ज़माने बीत गए लखनऊ के बारे में डिस्कस करने के लिए। फिर उन्होंने बड़े प्यारे अंदाज में मुझसे पूछा कि टुंडे कबाब अभी भी है क्या वहाँ? तो मैंने कहा अरे सर, अगर पता होता कि आपको शौक़ है तो हम लेते आते, और ये भी नहीं पता था कि आपसे मुलाकात होनी है।
लेके भी आते हैं,
फिर उन्होंने बोला और भूल भुलैया के क्या हाल है? तो I was again caught by surprise. मैंने कहा कि सर भूल भुलैया तो it stands as it is, और आप बोल रहे हैं इसके बारे में बड़ा अच्छा लग रहा। फिर उन्होंने बोला और चार बाग स्टेशन वैसा ही है, वो है कि नहीं अभी? तो मैंने उनसे कहा कि सर है, अभी भी ऊपर से देखिए तो लगेगा शतरंज की गोटियाँ खड़ी हैं। फिर फाइनली जब वो हमें छोड़ने के लिए बाहर बस के पास गए एक ग्रुप फोटो वगैरह के लिए, तो वो मुझे ढूंढ रहे थे। मैं I could over here, मैं पीछे था। उन्होंने कहा यार वो लखनऊ वाले कहाँ गए, लखनऊ वाले कहाँ गए। फिर मैं उनके सामने गया, मैंने कहा सर मैं यहीं हूँ। तो उन्होंने बोला कि अच्छा मुझे ये बताएं लखनऊ में आप कहाँ रहते हैं, चौक में रहते हैं? तो मैंने कहा सर आपको चौक भी पता है? तो हंसने लगे, बोले अरे मुझे बहुत कुछ पता है। मैंने पूछा लखनऊ गए? बोले एक दफ़ा गया था एक दिन के लिए। तो न मरियम बोली, मरियम कहनी कि मैं I would love to go to India, मैं जाना चाहती हूँ, पाकिस्तान, हिंदुस्तानी पंजाब देखना चाहती हूँ, शेयर्ड कल्चर देखना चाहती हूँ, केरला जाना चाहती हूँ, चेन्नई जाना चाहती हूँ, डिफरेंट रीजन्स में जाना चाहती हूँ। तो it was a very positive discussion जो एक घंटा हमारा उनके साथ बीता, उसमें both of them were focusing कि किसी तरह से सारी चीज़ें पॉजिटिव रहे और बातचीत यहाँ से आगे बढ़े।
बातचीत आगे बढ़े ताकि उनके आने जाने का रास्ता खुले, वो भी भारत आकर के घूम सकें।
क्रिकेट टीम जैसा आप जिक्र कर रहे हैं, वो कह रहे थे कि आप मेरे मन की बात कह रहे हैं, इंडियन टीम को आनी आना चाहिए चैंपियंस ट्रॉफी के।
क्रिकेट टीम जैसे जैसी बात हो रही थी। अब लेकिन वही बात है ना कि वो कह रहे हैं कि पुराने जख्मों पे मिट्टी डाल दो, उनको दफन कर दो, लेकिन याद तो रहेगा ही ना कि कैसे टीम वहाँ पे जाती है, वहाँ पे हमला होता है और फिर सारी चीज़ें होती हैं।
वो चीज़ें कैलकुलेट करके बीसीसीआई और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, उस पर तो मैं और आप कमेंट क्या करें, बट हाँ ये स्पिरिट दिखाता है कि लीडरशिप क्या चाहती
हाँ बिल्कुल है, क्योंकि विदेश लीडरशिप क्या चाहती है, और यही वजह है कि वो भी इतना पॉजिटिवली बोल रहे हैं, डॉक्टर s jaishankar जाकर के भी उसी पॉजिटिव जेस्चर के साथ चीज़ें कर रहे हैं। तो हम उम्मीद करें कि भविष्य में भारत और पाकिस्तान के रिश्ते जो हैं और बेहतर होंगे, क्योंकि पड़ोसियों से रिश्ते बेहतर होना ही हमारे लिए भी बेहतर है, उनके लिए भी बेहतर है।
आप ही की बात को उन्होंने दूसरे तरीके से कहा कि हमसाए मुल्क हैं, you can not choose neighbours, तो fingers cross, let us see.
लगता तो है कि कुछ पॉजिटिव हो रहा है, क्योंकि दोनों तरफ से हुआ, दोनों ही तरफ से हुआ, इसलिए we are not reading in between the lines as much. इधर से भी कुछ पॉजिटिव हुआ और उधर से पॉजिटिव बातें कही गई।
उधर से भी कुछ पॉजिटिव है, क्योंकि पाकिस्तान खुद ही मुश्किलों में घिरा हुआ है, उसे भी एक साथी की दरकार तो हमेशा होगी और भारत हमेशा सबकी मदद करता ही रहा है, तो वहाँ भी मदद मिल सकती है।
Nawaz Sharif साहब जो प्राइम मिनिस्टर मोदी के बारे में कह रहे थे, मुझे ऐसा लगता है कि वो those are right words. जैसे मैं तुमसे पहले कह रहा था, तो डिप्लोमेसी में राइट वर्ड्स भी बहुत मायने रखते हैं। उनका ये कहना कि इमरान खान ने प्राइम मिनिस्टर मोदी के खिलाफ जो शब्दों का इस्तेमाल किया उसको वो कंडेम करते हैं, और अगर वो होते तो ऐसे शब्दों का कभी इस्तेमाल नहीं करते। उन्होंने कहा कि इस अच्छे भले रिश्तों को बर्बाद और तबाह कर दिया इमरान खान ने, जो प्राइम मिनिस्टर मोदी के बारे में कहा।
इमरान खान ने।
तो these are right noises also, diplomacy में इनका बड़ा महत्व होता है, और इसे मुझे, इसीलिए मुझे लग रहा है कि there something in background which is cooking, हो सकता है कि आगे आने वाले वक्त में हमें पता चले।
चलिए, तो हम तो सिर्फ उम्मीद कर सकते हैं कि भारत और पाकिस्तान के रिश्ते बेहतर हों। इसकी पहल हमारी तरफ से भी हो रही है और इसकी पहल जैसा कि Nawaz Sharif की पूरी बातचीत से झलक रहा है कि वो भी यही चाहते हैं कि भारत और पाकिस्तान हमेशा अच्छे दोस्त बने रहें। तो इसी उम्मीद के साथ ये पूरी बातचीत को हम यहीं पे ख़त्म करते हैं। आगे और भी ऐसी बातचीत के लिए देखते रहिए ABPLIVE.